नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. और punjab university Chandigarh की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। आप सभी को पता है कि यूनिवर्सिटी आपके फरवरी और मार्च में एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रही है ऑनलाइन। जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो प्राइवेट के स्टूडेंट हो, रेगुलर स्टूडेंट हो, सभी के ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे। और इसके बाद जो यूनिवर्सिटी है उन्होंने आपकी जो डेट शीट है वो भी जारी कर दी है ओड सेमेस्टर की। और ये आपकी जो गाइडलाइन है ऑनलाइन एग्ज़ाम की वो यूनिवर्सिटी ने जारी कर दी थी, लेकिन जो हरियाणा में इंटरनेट कनेक्शन है वो बंद किया गया था, तो मेरा भी इंटरनेट कनेक्शन बंद था, तो इसलिए मैं आपको अपडेट नहीं कर पाया, तो उसके लिए सॉरी। तो मैं आपको ये अपडेट दिखा देता हूँ, जिन्होंने आपने सभी ने ये गाइडलाइन देख ली होगी, लेकिन अगर किसी को समझ नहीं आई तो इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, ताकि किसी भी स्टूडेंट को अगर कोई प्रॉब्लम है गाइडलाइन समझने में तो वो इस वीडियो को देख सकता है। मैं आपके पूरे डाउट इसमें क्लियर करने वाला हूँ, तो आप अपनी जो डेट शीट है वो एक बार चेक कर लीजिएगा। यहाँ पे देखिए जो आपकी गाइडलाइन है ये यूनिवर्सिटी ने जारी कर दी है। इसमें लिखा है कि आपके 15 फरवरी से ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे। आप सभी को पता है जिनके दिसंबर में एग्ज़ाम होने थे और सेमेस्टर के, यानी कि यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट पॉइंट है इसमें लिखा है कि थर्ड सेमेस्टर के, पाँचवें के, सातवें के और नौवें सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन है वो आपके होंगे 15 फरवरी से, ठीक है। रेगुलर के भी इसमें एग्ज़ाम होंगे, रीपियर के भी और इम्प्रूवमेंट के, एडिशनल के, सभी के इसमें एग्ज़ाम होंगे, ठीक है। प्राइवेट स्टूडेंट के सभी के इसमें एग्ज़ाम है, आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होंगे। और उसके बाद जो यहाँ पे डिटेल है, जो फर्स्ट सेमेस्टर के रेगुलर और रीपियर के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम सेकंड वीक में होंगे मार्च के, ठीक है। जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो प्राइवेट के स्टूडेंट हो, इम्प्रूवमेंट के स्टूडेंट हो या फिर एडिशनल के, ठीक है, इन सभी के एग्ज़ाम होंगे मार्च में सेकेंड वीक में। और उसके बाद रोल नंबर कैसे डाउनलोड करना है, यहाँ पे देखिए आपके जो रोल नंबर है वो 8 फरवरी से आप अपने डिपार्टमेंट से, कॉलेज से ले सकते हो जो रेगुलर स्टूडेंट है, फरवरी से। उसके बाद जो प्राइवेट स्टूडेंट है या फिर यू एस ओ एल के स्टूडेंट हैं, उनके जो एडमिट कार्ड है वो भी 8 फरवरी से डाउनलोड होने स्टार्ट हो जाएंगे और वो ऑफिशियल साइट पे आपको लिंक मिल जाएगा वहाँ पे, ठीक है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अपने एडमिट कार्ड का, तो उससे आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई अपना आईडी पासवर्ड भूल गया तो यहाँ पे ऐसी डिटेल मेंशन करके अपना फादर नेम, मदर नेम, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ, ये मेंशन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकता है। और अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत आती है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में तो आप यहाँ पे अपना इशू लिख सकते हैं। ये ईमेल आईडी है, ये यूजी स्टूडेंट के लिए है, ये पीजी के स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम लिख सकते हैं कि मेरा जो एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड नहीं हुआ, अगर किसी का डाउनलोड नहीं होता, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि आपकी जो डेट शीट है वो आ चुकी है, आप डेट शीट देख सकते हैं यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल साइट पे जाके। ये यहाँ पे लिंक दिया गया है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। और कोई नोटिस आता है तो आपको यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल साइट पे देखना है, ठीक है, नोटिस, और हम भी आपको बता देंगे। और उसके बाद यहाँ पे टाइमिंग बताई गई है कि आपका जो मॉर्निंग सेशन रहेगा उसका एग्ज़ाम साढ़े नौ बजे से स्टार्ट हो जाएगा साढ़े बारह बजे तक, ठीक है।
और उसके बाद जो इवनिंग सेशन रहेगा आपका डेढ़ बजे से आपका एग्ज़ाम चालू हो जाएगा और उसके बाद साढ़े चार बजे तक आपका एग्ज़ाम चलेगा, ठीक है। दो सेशन में आपके एग्ज़ाम करवाए जाएंगे। और उसके बाद आपका यहाँ पे लिखा है कि क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है आपको। जो यूजी के स्टूडेंट है वो आपके लिए ये साइट रहेगी आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने के लिए, और जो पीजी के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये साइट रहेगी, ठीक है। यहाँ से आप अपना जो क्वेश्चन पेपर है वो डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। होम पेज पे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे जो सेकंड पॉइंट है इसमें लिखा है कि अगर आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद आपको देख लेना है कि ये क्वेश्चन पेपर करेक्ट है या नहीं, ठीक है, आपके कोर्स का क्वेश्चन पेपर है या नहीं, ठीक है, आपको ये एक बार इंश्योर कर लेना है। और उसके बाद जो अगला पॉइंट है यहाँ पे लिखा है कि आपका क्वेश्चन पेपर किस टाइम आएगा। जैसे कि आपका जो एग्ज़ाम है साढ़े नौ बजे है, ठीक है, तो नौ दस पे आपका क्वेश्चन पेपर आ जाएगा ऑफिशियल साइट पे, ठीक है। और साढ़े बारह बजे के बाद आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं कर सकते साइट से, ठीक है। उसके बाद आपका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड नहीं होगा। और इसी प्रकार ये इवनिंग सेशन के लिए है, आपका क्वेश्चन पेपर एक दस पे आ जाएगा, ठीक है, डेढ़ बजे से आपका एग्जाम है। और उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन पेपर कितने अटैम्प्ट करने हैं आपको क्वेश्चन पेपर, ठीक है, कितने क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, यहाँ पे लिखा है कि इसके लिए कोई अलग से गाइडलाइन नहीं है, जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा उसी पे मेंशन होगी, आपको वहाँ पे वो रीड कर लेनी है कितने क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये सभी बातें लिखी हैं कि आपको क्वेश्चन पेपर कितना अटैम्प्ट करना है। उसके बाद जो अगला पॉइंट है आपकी answer sheet के लिए है, ए फोर साइज की आपको answer sheet लेनी है, ठीक है, लाइनिंग वाली आप answer sheet ले सकते हो। और उसके बाद जो यूजी के स्टूडेंट हैं, ए फोर साइज की answer sheet कैसी होती है उस पर मैंने वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। Kurukshetra University की वो, अ, answer sheet है, वैसी ही आपको answer sheet लेनी है ए फोर साइज़ की। जो यूजी के स्टूडेंट है यानी कि B A B S C B com के, इनको बीस पेज लेने हैं, ठीक है, वन साइडेड, ठीक है, एक साइड में अगर आप लिखते हो तो बीस पेज, अगर दोनों साइड आप लिखते हो तो आपको दस पेज लेने पड़ेंगे ए फोर साइज़ के, ठीक है। और जो पीजी के स्टूडेंट हैं उनको चौबीस पेज लेने हैं, ठीक है, वन साइडेड यानी कि एक साइड में अगर आप लिखते हो, ठीक है। और उसके बाद जो अगला पॉइंट है, अगले पॉइंट में लिखा है कि आपको कोई भी एक्स्ट्रा पेज जो है वो नहीं लेना है, जितने आपको बोला गया है, जैसे बीस बोले हैं तो बीस लेने हैं, चौबीस बोले हैं तो चौबीस, ठीक है। और उसके बाद जो फर्स्ट पेज होगा आपकी answer sheet का, उस पर आपको ये डिटेल मेंशन करनी है। इस पर मैंने डिटेल से वीडियो बनाई हुई है, आप वो देख सकते हो कि कैसी answer sheet होगी, ठीक है, क्या क्या उसमें मेंशन करना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर लिखना है इन फिगर, और उसके बाद यहाँ पे वर्ड में, और आपका नाम, यहाँ पे सेमेस्टर, ये फर्स्ट पेज पे आपकी डिटेल होनी चाहिए, ठीक है। फर्स्ट पेज होगा जो आपका, उस पर आपको ये डिटेल मेंशन करनी है, जैसे पेपर का कोड क्या होगा, पेपर का नाम, ठीक है, डेट ऑफ एग्जाम, ठीक है। यहाँ पे टोटल जितने आप पेज लिखोगे, यानी कि चौबीस में से अगर किसी ने बीस पेज लिखे हैं तो यहाँ पे वो बीस लिखेगा, ठीक है। अगर बीस में से किसी ने अठारह पेज अटैम्प्ट किए हैं तो यहाँ पे अठारह लिखेगा। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक अंडरटेकिंग भी देनी होगी, ठीक है। ये सिर्फ किन स्टूडेंट के लिए है, जो कॉलेज के स्टूडेंट है, डिपार्टमेंट के स्टूडेंट है, रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है, उनके लिए है ये। यहाँ पे आपको एक अंडरटेकिंग देनी होगी कि मैं अपनी जो answer sheet है वो कैसे सबमिट करता हूँ, ठीक है, ऑनलाइन अगर आप सबमिट करते हो या ऑफलाइन, ठीक है, हार्ड कॉपी।
तो आपको दोनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है, जो भी कॉलेज के स्टूडेंट है कि मैं ऑनलाइन एग्ज़ाम जो answer sheet है वो अपलोड करना चाहता हूँ या फिजिकली वहाँ पे जाके, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको सिग्नेचर करने हैं उसके बाद, और आपको ये पेन पता ही है कि आपको ब्लू पेन लेना है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि आपको answer sheet कैसे सबमिट करनी है। जो रेगुलर स्टूडेंट है, ठीक है, किसी डिपार्टमेंट के स्टूडेंट है, कॉलेज के स्टूडेंट हैं, उनको answer sheet जो है वो ईमेल पे अपलोड करनी है, ठीक है। जो अगर वो ऑनलाइन अपनी answer sheet अपलोड करना चाहते हैं तो ईमेल आईडी आपका जो कॉलेज है, डिपार्टमेंट है या फिर रीजनल सेंटर है वो आपको देगा, और आप एक ही जो है answer sheet सबमिट कर सकते हैं, या तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं या फिर ऑफलाइन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप ऑफलाइन करते हैं, फिजिकली मोड से करते हैं अपनी answer sheet, तो आपको तीन बजे से पहले, यानी कि आपका जो पेपर है वो साढ़े बारह बजे ख़त्म होता है जो मॉर्निंग सेशन का, तो उनको तीन बजे तक अपनी answer sheet फिजिकली रूप से, अगर आप ऑफलाइन अपनी answer sheet सबमिट करना चाहते हैं तो तीन बजे तक आपको सबमिट कर देनी है। और जो इवनिंग सेशन के हैं उनको सात बजे तक शाम के, ठीक है, वहाँ अपनी सबमिट कर देनी है अगर आपको ऑफलाइन देनी है answer sheet. और जो ऑनलाइन answer sheet है वो आपको नब्बे मिनट के अंदर, ठीक है, डेढ़ घंटे के अंदर आपको अपनी answer sheet, जब आपका क्वेश्चन पेपर जैसे पूरा हो गया है साढ़े बारह बजे, तो उसके बाद आपको डेढ़ घंटे के अंदर अपनी answer sheet जो है वो सबमिट कर देनी है ऑनलाइन, अगर आप ऑनलाइन करते हैं, ठीक है। और जो प्राइवेट स्टूडेंट है या फिर यूएसओएल के स्टूडेंट है, इनको answer sheet कैसे अपलोड करनी है। जो मॉर्निंग सेशन के स्टूडेंट हैं इनको कोई भी ईमेल आईडी नहीं दी जाएगी, इनको स्पीड पोस्ट के जरिए या फिर रजिस्ट्री के जरिए अपनी जो answer sheet है वो अपलोड करनी होगी। आपको मैं एड्रेस भी बता देता हूँ कहाँ पे आपको वो अब भेजनी है अपनी answer sheet. और उसके बाद जो इवनिंग सेशन होगा इनका प्राइवेट स्टूडेंट का, इनको अपनी answer sheet जो यूजी के स्टूडेंट है आपके लिए ये लिंक रहेगा और पीजी के स्टूडेंट के लिए ये लिंक रहेगा। आप ऑनलाइन अपनी answer sheet सबमिट कर सकते हैं नब्बे मिनट के अंदर, जैसा कि आपको मैंने पहले बताया है, ठीक है, जो रेगुलर स्टूडेंट है उसी प्रकार। और आपको एडमिट कार्ड भी लगाना होगा फर्स्ट पेज पे, ठीक है, और पीडीएफ बनानी है आपको अपनी answer sheet की, उसी के बाद आपको वो answer sheet अपलोड करनी है और गूगल लिंक होगा उसका, ठीक है, जिस पे आपको अपलोड करनी होगी। और गूगल फॉर्म का जो लिंक है उस पर मैंने वीडियो बना रखी है कैसे वो लिंक होता है, Kurukshetra University की है वो, आप उसको देख सकते हो, सेम वैसा ही आपके पास लिंक आएगा। और हार्ड कॉपी आपको अगले दिन सबमिट करवा सकते हैं आप, जब भी आपका पोस्ट ऑफिस ओपन होगा दो घंटे के अंदर, ठीक है, तब आप उसको अपलोड कर सकते हो। और लेकिन उसके, उसके साथ आपको अंडरटेकिंग भी भेजना होगा कि यहाँ पे ये आपको लाइन मेंशन करनी होगी, ठीक है, कि मैंने ऑनलाइन सबमिट करवा दी थी तो अगले दिन मैं अपनी जो हार्ड कॉपी है वो सबमिट कर रहा हूँ, ठीक है, ये आपको लाइन लिखनी पड़ेगी अंडरटेकिंग। और उसके बाद जो एड्रेस होगा हार्ड कॉपी का, जहाँ पे आपको अपनी answer sheet भेजनी है स्पीड पोस्ट के जरिए या फिर रजिस्ट्री के जरिए, ये आपका एड्रेस रहेगा, इसको आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। ये सभी स्टूडेंट के लिए प्राइवेट है कि आपको जो answer sheet है, जो प्राइवेट स्टूडेंट है या फिर यूएसओएल के स्टूडेंट हैं, उनको क्या करना है, अपनी जो ईमेल आईडी है खुद की, वहाँ पे अपन अपनी जो answer sheet है वो अपलोड कर देनी है, ताकि वहाँ पे टाइमिंग आ जाए कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो कब कंप्लीट हो गया था, ठीक है। नब्बे मिनट के अंदर आपको वो कर देनी है, ठीक है। ये प्रूफ रहेगा आपके पास, ठीक है। उसके बाद जो मेन पॉइंट है कि आपको कोई भी नोटिस आता है तो आपको यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल साइट पे देखना है, वो ऐसे किसी पर भी विश्वास नहीं करना। और हमारे चैनल पर भी आप विश्वास कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर भी आपको ऑफिशियल जो जानकारी है वो दी जाती है। और उसके बाद जो अगला पॉइंट है कि आपको किस प्रकार से पीडीएफ बनानी है, उस पर मैंने वीडियो बना रखी है। और आपकी यूनिवर्सिटी है जो, वो भी डेमो वीडियो आपकी जो ऑफिशियल साइट है वहाँ पे अपलोड करेगी, तो उसको भी देख सकते हो आप। और पीडीएफ कैसे बनाते हैं उस पर मैंने डिटेल से वीडियो बनाई है, क्या-क्या उसमें आपको मेंशन करना होगा, ए फोर साइज़ कैसे करना है, तो आप उसको देख सकते हो, उसका लिंक आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आपका जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए है कि आप अपना कोई भी रीचेकिंग के लिए या रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, ये यहाँ पे लास्ट बात मेंशन यहाँ पे की गई है। तो पीडीएफ कैसे बनाते हैं या फिर गूगल फॉर्म कैसा होगा, उस पर मैंने Kurukshetra University की वीडियो बना रखी है, तो उसको देख लीजिएगा। और पीडीएफ के लिए अलग से वीडियो बनाई है तो उसको भी देख लीजिएगा। तो देरी के लिए माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन इतनी भी देरी नहीं हुई है कि आपके एग्ज़ाम आ चुके हैं। पंद्रह फरवरी से आपके एग्ज़ाम है, तो आप इसको आराम से देख सकते हो, एक एक पॉइंट समझ सकते हो। अगर फिर भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके मेरे को बता दीजिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।